पूरे देश में विवाद वो तेजी से फेलता गया उसके बाद में कोड में पहुंच गया और सुप्रीम कोड का आप जो फेंस लाया है वाकई में वो चोकाने वाला है सबसे पहले मैं आपको देखता हूँ आखिर ये जो हिजाब विवाद था कहां से चालूआ अब सुप्रीम कोड क्या पूरा है और अब आगे क्या होने वाल है चली स्टार्ट करते हैं वीडियो वीडियो पूरा देख लेना भाई लाइक कर देना जाता शेयर कर देना सबी तक पहुंचा देरा क्योंकि हमारे यूट्यूब की क्रपा से यहाँ पे जो वीडियो की प्रेश करणा चाओंगा कि आप जाते हैं शेयर करें वीडियो को ताकि वीडियो और भाई वेने तक पहुंचें तो चली बिना किस दरीके स्टार्ट करते हैं वीडियो तो सबसे पहले तो आप ये वीडियो देखिए ये देखिए ये जो बिना किस दरीके स्टार्ट कर देखिए ये जो लाई वे दो वीडियो तो सबसे हैं वीडियो तो सबसे हैं वीडियो लिए जो वीडियो था यह आपको समझ में आ गया होगा यह था कर्नाटका का जिसके बाद में मामला तूल पकरता गया एक तरफ जहां पे हिजाब आने के लिए जित करीती रटकिये उसी दूसरी तरफ यहां पे भगवा गमचे गले में डाल कर भगवा पहन कर यहां पे जो आंके चातर चातर हैं वो आने लगए और यह जो विवाता तेजी से बढ़ता गया इसी पर यहां देखिए अब यहां पे सुप्रिम कोड का जवाब है हिजाब पर सुप्रिम कोड बटी एक ने का इसलाम या निवारे नहीं दूसरे ने बताया चोईस का मामला अब सीजी आई ल पतिमन लगा कर हम उनके जीवन को बहतर बना रहे हैं यह देखिए यह है सुप्रिम कोड का डिसीजन सब इंचार करे थे क्योंकि पूरे देश में हिजाब का मामला है वो तेजी से तूल पकड़ता हो दिख रहा है सुप्रिम कोड ने यहां पे देखिए यहां बटावा फ कोड के फेसले को इस सही ठहराया तो इस तरह से दो भागों में आपे बढ़ गई हेमंद गुप्ता ने हिजाब पर पतिमन के किलाव दैर समी याजिकाओं को खारिच करने का प्रस्ताव रखा वही सुदान सुदूलिया ने का है करना तक उच्चे ने गलत रास्ता चुना और ये पूरा मामला मजब में अरिवारत का ना होका व्यक्तिगत पसंद गया अनुच्छ 14-19 का है तो इस तरह से यापे दो हिस्सों में आपे बढ़ गई बारेंट बेंच का ये देखिए ट्वीट यह आपे दिख रहा होगा हिजाब इजे मेटा ओफ चॉइस कि यहाँ पे जो करनाट का एक ओर था उसका फैसला था कि यहाँ पे जो भी सेक्ष्णिक संस्ता हैं उनके अंदर यहाँ पे अगर वो चाहे हैं अपने हिसाब से तो वह आपे ड्रेस कोड रखेगी चैसे कोई भी सेक्ष्णिक संस्ता है और सभी को उसको फोलू करना तो वो भी यहाँ पे कोई भगवा में आएगा कोई यहाँ पे जो सिख है वो गोलेंगे अब करपान लेकर आएगे इस तरह से मामला बढ़ता जाएगा तो ऐसे के अंदर यहाँ पे सबी सोच रहते हैं कि यहाँ पे सुप्रिम कोड का सिधा फैंसला आएगा कि यहाँ पे जो स्कुल आएक उलेज जय जिन के अंदर भी यहाँ पे ध्यान दिजिए का जिनके अंदर भी यहाँ पे यूनिफर्म अलाव है यूनिफर्म का एक ड्रेंस कोड यहाँ फिक्स कर रखा है उनको उसको फूलो करना पड़ेगा उसमें हिजाब हो चाहिसे भगवा हो किसी को भी अलग से नहीं करेंगे लेकिन जहां पे कुछ भी मतलब यूनिफॉर्म नहीं है मतलब इस तरह का नहीं है कि कोई ड्रेस कोड है वहाँ पे अपने मनमर्जी से पहन सकता है लेकिन यहां पे मामला पूरा उल्टा हो गया और यहां पे जो हिजाब विवा जो चल रहा था वो और बड़तावाद दिख रहा है खेर आपका क्या क्या कैना इसके बारे में और आपकी क्या सोच है क्या हिजाब यहां पे स्कुल कोले जिन में मतलब अगर कोई पहन कर आना चाहिए तो उसको अलाओ कर देना चाहिए आपका का कहना है नीचे आप कमेंट करें आपको क्या लगता है क्या करेगा सुप्रेम कोड नीचे आप कमेंट करके जरूर बताए अगर यहां पे अलाओ कर देना चाहिए तो क्यों कर देना च